अब एक खबर कहा जा सकता है स्पोर्ट्स से, यानी कि खेल से जुड़ी देख लेते हैं कि commonwealth में पदक की उम्मीदों को जो झटका लगा है उसको लेकर क्या कुछ, क्योंकि commonwealth games में भारत की मेडल उम्मीदों को एक बड़ा झटका लगा है। और वैसे भी खेल को लेकर सरकार लगातार प्रयास करती रही है, अलग अलग प्रतियोगिताएं कराती रही है और शायद इसी का असर ओलंपिक में भी देखने को मिला और अलग अलग प्रतियोगिताओं में भी देखने को मिला। एक रिपोर्ट देख लेते हैं।
commonwealth खेलों में भारत की मेडल की उम्मीदों को तगड़ा झटका लगा है। दो हज़ार छब्बीस में ग्लासगो में होने वाले राष्ट्रमंडल खेलों से कई खेलों को बाहर कर दिया गया है और ये खेल ऐसे हैं जिसमें भारत की तूती बोलती है। commonwealth games दो हज़ार छब्बीस में तेईस जुलाई से दो अगस्त तक होंगे। commonwealth खेलों से हॉकी, बैडमिंटन, निशानेबाजी, कुश्ती को हटा दिया गया है। इसके अलावा क्रिकेट, तीरंदाजी, टेबल टेनिस, स्क्वैश और ट्रायथलॉन भी हटे हैं। दो हज़ार बाईस में बर्मिंघम में हुए राष्ट्रमंडल खेलों में शामिल नौ खेल अगले खेलों का हिस्सा नहीं होंगे। राष्ट्रमंडल खेलों के आयोजन के खर्चे में कटौती करने के लिए यह फैसला किया गया है। जिन खेलों को ग्लासगो राष्ट्रमंडल खेलों से हटाने का फैसला किया गया है उसमें भारत की मजबूती के आंकड़े देखिए। हॉकी में भारत ने पुरुष वर्ग में तीन बार रजत, दो बार कांस्य जीता। महिला हॉकी में एक गोल्ड समेत तीन पदक भारत ने जीते हैं। बैडमिंटन में भारत ने दस गोल्ड समेत इकतीस मेडल जीते हैं। निशानेबाजी में भारत ने तिरसठ गोल्ड समेत एक सौ पैंतीस मेडल अपने नाम किए हैं। कुश्ती में उनचास गोल्ड, उनतालीस सिल्वर मिलाकर कुल एक सौ चौदह मेडल भारत के नाम रहे। दो हज़ार बाईस में बर्मिंघम खेलों में भारत ने बाईस गोल्ड समेत इकसठ मेडल जीते थे। दो हज़ार बाईस बर्मिंघम खेलों में टेबल टेनिस में भारत को सात पदक मिले थे। commonwealth खेल दो हज़ार छब्बीस का आयोजन पहले ऑस्ट्रेलिया के विक्टोरिया शहर में होना था, लेकिन बढ़ती लागत के कारण मेजबानी से हट गया। उसके बाद स्कॉटलैंड ने इन खेलों की मेजबानी की।